Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 30 अगस्त 2023 के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में एक एक करके समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आइए आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो पूरे भारत में देखिए राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में 29 अगस्त को मनाया जाता है। आंसर भी हो जाएगा। आप सभी जानते हैं कि 29 अगस्त के दिन हॉकी के खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद का जन्मदिन है। इनके सम्मान के स्वरूप हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत में इस डे को मनाए जाने की शुरुआत 2012 में की गई थी और 2012 से हर साल इसे 29 अगस्त को मनाया जाता है। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स, पूरे भारत में नागरिकों के बीच में खेल भावना का विकास करने और शारीरिक फिटनेस को बढ़ावा देने के उद्देश्य से, इसे प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से हर साल देश में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में 29 अगस्त को मनाया जाता है। राष्ट्रीय खेल दिवस पर ही हर साल भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार आदि प्रदान किए जाते हैं। तो हमें डे पता चल गया कि राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। अब देखिए मेजर ध्यानचंद की बात करें तो इनके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। इनका जन्म 29 अगस्त 1905 को प्रयागराज में हुआ था, जिसे प्राचीन में इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश राज्य में। इन्हें हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है। मेजर ध्यानचंद ने 1932 में यूएसए ओलंपिक, एम्स्टर्डम ओलंपिक 1928 और जर्मनी ओलंपिक 1936 में भाग लिया है, जिसमें भारत ने लगातार 3 गोल्ड मेडल हॉकी में जीते थे। क्लियर? अब देखिए अगर हम इंडिया में स्पोर्ट्स से संबंधित स्कीम्स की बात करें तो खेलो इंडिया योजना भारत में 2016 में लाई गई थी। फिट इंडिया मूवमेंट 2019 में लाया गया था इंडिया में, और खेल प्रतिभा खोज पोर्टल जो कि एक पोर्टल है खेलों के विकास के लिए 2017 में लॉन्च किया गया था। तो ये सभी ऐसी स्कीम्स है फ्रेंड्स जो कि भारत में खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से अलग-अलग समय पर लाई गई है। हमारा क्वेश्चन नेशनल स्पोर्ट्स डे से है, तो ये हर साल 29 अगस्त को मनाया जाता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या crazy GK trick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs pdf में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार जरूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, बगवाल मेले या देवी धुरा मेले का संबंध किस राज्य से है?
तो बगवाल मेला, जो कि देवी धुरा मेले के नाम से जाना जाता है, भारत के उत्तराखंड राज्य का एक प्रमुख मेला है। उत्तराखंड राज्य के चंपावत जनपद के देवी धुरा में देखिए वाराही देवी मंदिर पर प्रतिवर्ष रक्षाबंधन के अवसर पर श्रावणी पूर्णिमा को बगवाल मेले का आयोजन किया जाता है। इसे वहां पर स्थानीय रूप से देवी धुरा मेले के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा इसे पत्थरमार मेला भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर स्थानीय भाषा में बगवाल का अर्थ पत्थरों की बारिश या पत्थर युद्ध का अभ्यास होता है। बगवाल मेले के दौरान लोगों के दो अलग-अलग समूह एक दूसरे पर पत्थर फेंकते हैं, जबकि वे लकड़ी की बड़ी ढालों से एक दूसरे को बचाने की कोशिश भी करते हैं। उत्तराखंड में देखिए 2022 में इसे उत्तराखंड का राजकीय मेला भी घोषित किया गया था। तो बगवाल मेला, जिसे देवी धुरा मेले के नाम से जाना जाता है, उत्तराखंड राज्य का एक महत्वपूर्ण मेला है, जो कि हर साल रक्षाबंधन पर आयोजित किया जाता है। इसके अलावा अगर उत्तराखंड के अदर मेले की बात करें तो कुंभ मेला उत्तराखंड में गंगा नदी के तट पर लगता है, आप सभी जानते हैं। उत्तरायणी मेला, गिंदी मेला या गेंद मेला और नंदा देवी मेला, ये उत्तराखंड के अलग-अलग जगह पर लगने वाले अलग-अलग मेले हैं। हाल ही में शेल इंडिया ने किसे कंट्री चेयरमैन नियुक्त किया है? तो भारत में शेल इंडिया ने देखिए मानसी मदन त्रिपाठी को अपना कंट्री चेयरमैन नियुक्त किया है। आंसर डी हो जाएगा। इनके पहले देखिए नितिन प्रसाद भारत में शेल इंडिया के कंट्री चेयरमैन थे। अब इनके स्थान पर मानसी मदन त्रिपाठी को ये पद प्रदान किया गया है। भारत की मानसी देखिए एशिया प्रशांत के लिए शेल ल्यूब्रिकेंट के उपाध्यक्ष पद के साथ-साथ भारत में शेल समूह की कंपनियों के चेयरमैन का पद भी संभालने वाली है। अब इस कंपनी की बात करें कि ये कंपनी क्या है फ्रेंड्स, तो देखिए ये एक अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा कंपनी है जो कि पूरे विश्व में तेल और प्राकृतिक गैस की खोज, उत्पादन, शोधन और विपणन से संबंधित कार्य करती है। इस कंपनी का मुख्यालय वैसे तो यूनाइटेड किंगडम में स्थित है, लेकिन इसके इंडिया रीजन की बात करें, शेल इंडिया की बात करें, तो इसका मुख्यालय भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। हाल ही में भारत की मानसी मदन त्रिपाठी को शेल इंडिया की कंट्री चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, हाल ही में जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिम्बाब्वे जो कि एक अफ्रीकी देश है फ्रेंड्स, हाल ही में इसके नए प्रेसिडेंट इमरसन मंगागवा को चुना गया है। आंसर ए हो जाएगा। अफ्रीकी देश जिम्बाब्वे में देखिए इमरसन मंगागवा को दूसरे और अंतिम कार्यकाल के लिए पुनः प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है।
इमरसन देखिए जिम्बाब्वे में Z A N U P F party के सदस्य हैं, जिन्हें चुनाव में 52.6 परसेंट वोट मिले हैं, जबकि इनके प्रतिद्वंदी नेल्सन चामिसा को 44 परसेंट वोट यहाँ के प्रेसिडेंट के चुनाव में मिले हैं। तो ऑलमोस्ट 52 परसेंट वोट के साथ मंगागुआ को राष्ट्रपति चुनाव में बहुमत मिला है, इसीलिए इमरसन मंगागुआ जिम्बाब्वे के एक बार फिर से प्रेसिडेंट चुने गए हैं। जिम्बाब्वे की बात करें तो ये अफ्रीकी देश है फ्रेंड्स, जिसकी कैपिटल हरारे है और शोना और दिबेली यहाँ की स्थानीय लैंग्वेज है। वर्ष 2023 में कुल कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक अवार्ड 2023 प्रदान किया जाएगा? तो 2023 में देखिए राष्ट्रीय शिक्षक अवार्ड 2023 से भारत के 50 शिक्षकों को सम्मानित किया जाने वाला है। भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू सितंबर में देखिए दिल्ली में 50 शिक्षकों को शिक्षा के सर्वोच्च सम्मान राष्ट्रीय शिक्षक अवार्ड 2023 से सम्मानित करने वाली है। भारत की यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री ने देखिए तीन स्तरों पर मेरिट के आधार पर इन शिक्षकों का चयन किया है। इस पुरस्कार के तहत सभी शिक्षकों को अवार्ड के रूप में एक प्रमाण पत्र और पचास हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। तो 2023 में राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 से देश के 50 शिक्षकों को सम्मानित किया जाने वाला है। शिक्षा के क्षेत्र में दिए जाने वाले इस सर्वोच्च सम्मान की शुरुआत 1958 में की गई थी। इस पुरस्कार का मुख्य उद्देश्य प्रारंभिक और माध्यमिक विद्यालयों में टैलेंटेड शिक्षकों का सम्मान करना है। ओके, तो यहाँ तक के देखिए सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। अब आ जाइए आज की कंट्री इन news में हम यूरोप महाद्वीप के देश हंगरी को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। हंगरी का नाम आप सभी ने सुना होगा, इसकी कैपिटल बुडापेस्ट है और यहाँ की ऑफिशियल मुद्रा फोरिंट है। केटलिन नोवाक वर्तमान में हंगरी के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। पड़ोसी देशों की बात करें तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं Slovakia, Ukraine, Romania, Serbia, Croatia, Slovenia और ऑस्ट्रिया, ये सभी हंगरी के पड़ोसी देश हैं। हंगरी में आठ यूनेस्को साइट्स हैं, जिनमें बुडापेस्ट जो कि हंगरी की कैपिटल है और इसके अलावा फेट्रो हंगरी के प्रमुख यूनेस्को साइट्स हैं। डेन्यूब नदी हंगरी की सबसे लंबी नदी है और केकेस हंगरी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। बाल्टन झील हंगरी की सबसे बड़ी झील है। हाल ही में देखिए वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट में किया गया था, जिसमें अमेरिका पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा है, जिसने टोटल 12 गोल्ड मेडल इस पूरी चैंपियनशिप में जीते हैं। इंडिया की बात करते हैं तो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में इंडिया मेडल टेली में अठारहवें स्थान पर रहा है। इंडिया का एकमात्र गोल्ड भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने अपने नाम किया है। तो ये हंगरी से रिलेटेड ऐसे फैक्ट हैं जो कि एग्जाम में हमें देखने को मिल सकते हैं।
आगे आइए, पाकिस्तान में किसे भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? हाल ही में भारत की गीतिका श्रीवास्तव को पाकिस्तान में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। गीतिका श्रीवास्तव की बात करें तो ये एक आईएफएस अधिकारी है फ्रेंड्स, जिन्हें हाल ही में देखिए पाकिस्तान में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। और इस तरह गीतिका श्रीवास्तव पाकिस्तान में उच्चायुक्त के तौर पर नियुक्त होने वाली भारत की पहली महिला अधिकारी है। आप सभी जानते हैं कि 2019 में जब जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया गया था, तब पाकिस्तान ने भारत से डिप्लोमेटिक संबंध खत्म कर लिए थे। तो इस तरह से अभी तक 2019 के बाद भारत का कोई भी पूर्णकालिक उच्चायुक्त पाकिस्तान में नहीं था। अब गीतिका श्रीवास्तव को पाकिस्तान में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। इसके बाद एक और क्वेश्चन देखिए, इसरो द्वारा सूर्य मिशन आदित्य एल वन कहाँ से लॉन्च किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिएगा। आदित्य एल वन जो कि इसरो का सूर्य मिशन है फ्रेंड्स, इसे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा द्वीप से लॉन्च किया जाने वाला है। आंसर भी हो जाएगा। भारत की स्पेस एजेंसी इसरो के द्वारा 2 सितंबर 2023 को आंध्र प्रदेश के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सूर्य मिशन आदित्य एल वन को लॉन्च किया जाएगा। और इस तरह यह सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन है, जिसकी कुल लागत 378 करोड़ रुपए आई है। भारत का सूर्य मिशन आदित्य एल वन लगभग पाँच साल तक सूर्य से निकलने वाली अलग-अलग किरणों का अध्ययन करेगा। तो आदित्य एल वन को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, जो कि आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा द्वीप पर स्थित है, यहाँ से लॉन्च किया जाने वाला है। अब इसरो की बात करें तो हम इसे काफ़ी बार पहले भी पढ़ चुके हैं। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को की गई थी, जो कि भारत की एक स्पेस एजेंसी है। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर कर्नाटक में स्थित है। विक्रम साराभाई इसके फाउंडर है और वर्तमान में एस सोमनाथ इसरो के चेयरमैन के पद पर हैं। Women's five S Asian hockey का खिताब किसने जीता है? तो women's five S Asian hockey का खिताब हाल ही में इंडिया की महिला हॉकी टीम ने अपने नाम किया है। इसका आयोजन देखिए हाल ही में ओमान में किया गया था। इसके फाइनल में भारत ने थाईलैंड को 7-2 से हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। इस जीत के साथ ही देखिए भारतीय महिला हॉकी टीम 2024 में मस्कट में होने वाली हॉकी फाइव वर्ल्ड कप में क्वालिफाई कर गई है। अब इस टूर्नामेंट की बात करें, women's five S Asian hockey की बात करें तो ये एशिया का महिला हॉकी टूर्नामेंट है फ्रेंड्स, जो कि फिफ्थ महिला हॉकी विश्व कप में क्वालिफाइंग के लिए भी एक टूर्नामेंट था। 2023 के इस टूर्नामेंट में टोटल 10 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था और इसका खिताब थाईलैंड की महिला हॉकी टीम को हराकर भारतीय महिला हॉकी टीम ने अपने नाम किया है। आयोजन कहाँ किया गया था ये भी याद रखिएगा, तो आयोजन 2023 में ओमान में किया गया था। इसके बाद आगे आ जाइए, चर्चा में रही कंपनी जेप्टो किस प्रकार की कंपनी है?
तो देखिए जेप्टो जो कि हाल ही में यूनिकॉर्न कंपनी बनने के कारण चर्चा में रही है फ्रेंड्स, ये एक क्विक कॉमर्स कंपनी है। क्विक कॉमर्स स्टार्टअप जेप्टो ने 2023 में यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल किया है और इसी तरह से ये 2023 में यूनिकॉर्न बनने वाला पहला स्टार्टअप बन गया है। हाल ही में देखिए जेप्टो ने सीरीज ई फंडिंग के जरिए 200 मिलियन डॉलर जुटाए हैं, जिससे अब जेप्टो का टोटल वैल्यूएशन 1.4 अरब डॉलर हो गया है और इसी के साथ ये 2023 में भारत की पहली यूनिकॉर्न कंपनी बन गई है। जेप्टो क्विक कॉमर्स कंपनी है फ्रेंड्स, जिसकी स्थापना आदित पालीचा और कैवल्य वोहरा ने मिलकर 2021 में की थी। अब देखिए यूनिकॉर्न की बात करें कि यूनिकॉर्न कंपनियां क्या होती है, तो ऐसी कंपनियां जिनका वैल्यूएशन एक अरब डॉलर या इससे अधिक होता है। भारत में वर्तमान में 109 स्टार्टअप्स ऐसे हैं जिन्हें यूनिकॉर्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। क्विक कॉमर्स की बात करें तो इसका मतलब होता है उपभोक्ताओं द्वारा दिए गए ऑर्डर को बहुत ही कम समय में उपभोक्ता तक डिलीवर किया जा सकेगा। तो देखा जाए तो ये क्विक डिलीवरी की एक सुविधा है फ्रेंड्स, जिसे क्विक कॉमर्स के नाम से जाना जाता है। जेप्टो भारत की एक क्विक कॉमर्स कंपनी है। इसके बाद आज के Current Affairs का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, Sikhs and Modi a journey of nine year किताब का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो सिख एंड मोदी इस किताब का हाल ही में विमोचन बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के द्वारा किया गया है। आंसर सी हो जाएगा। इस बुक में देखिए नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में सिख समुदाय के लिए क्या-क्या कार्य किए गए हैं, इनका कंपाइलेशन किया गया है। इस बुक का हाल ही में विमोचन बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने किया है। इसके अलावा देखिए ऐसी बुक्स की बात करें जो कि हाल के कुछ समय में news में रही है, तो pitch side my life in Indian cricket Amrit Mathur की पुस्तक है। How prime minister decide Neerja Chaudhary की पुस्तक है। भारत के वित्त मंत्री स्वतंत्रता से आपातकाल तक ए के भट्टाचार्य की पुस्तक है। स्मोक एंड एशेज अमिताभ घोष की पुस्तक है। Made in India 75 year of business and enterprises Amitabh Kant की पुस्तक है। तो इन सभी अदर बुक्स को याद रखिएगा, एग्जाम में हमें देखने को मिल सकती है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 30 अगस्त 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम भारत के कुछ व्यक्ति और उनके लोकप्रिय उपनाम को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला देखिए, भारत में सीमांत गांधी के नाम से खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। ये ऐसे पहले विदेशी हैं जिन्हें भारत रत्न भी दिया जा चुका है। राष्ट्रपिता के नाम से आप सभी जानते हैं महात्मा गांधी को जाना जाता है। बापू के नाम से भी महात्मा गांधी को ही जाना जाता है। ओल्ड मैन ऑफ इंडिया वयोवृद्ध पुरुष के नाम से भारत में दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। शांति पुरुष लाल बहादुर शास्त्री को कहा जाता है। पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को पुकारा जाता है।
इसके बाद बंगाल केसरी आशुतोष मुखर्जी को कहा जाता है, बिहार केसरी डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को कहा जाता है और आंध्र केसरी के नाम से टी प्रकाशम को जाना जाता है। तो ये भारत के ऐसे पॉपुलर अलग-अलग व्यक्ति हैं जिन्हें अलग-अलग उपनामों से जाना जाता है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला देखिए, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। बहुराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास ब्राइट स्टार 2023 का आयोजन मिस्र के काहिरा में किया जा रहा है। International blind sports federation world games 2023 में Indian blind women cricket team ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। हाल ही में जयंत महापात्रा का निधन हो गया। ये ओडिशा के एक प्रमुख साहित्यकार थे। बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 में भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी एच एस प्रणय ने कांस्य पदक अपने नाम किया है। इंडियन ऑयल ने अपना नया brand ambassador chef Sanjeev Kapoor को नियुक्त किया है। इसके बाद आइए हाल ही में जारी जल शक्ति मंत्रालय की लघु सिंचाई गणना के अनुसार सर्वाधिक लघु सिंचाई योजनाएं भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है। चर्चा में रही खिलाड़ी पारुल चौधरी दौड़ से संबंधित है। राष्ट्रीय ई गवर्नेंस 2023 पुरस्कार स्वामित्व योजना को प्रदान किया गया है। लास्ट देखिए, जी ट्वेंटी मुख्य वैज्ञानिक सलाहकारों की दूसरी बैठक का आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया जा रहा है। तो ये ऐसे करंट अफेयर हैं फ्रेंड्स जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में काफ़ी डिटेल में समझा था। अब आ जाइए आज के लिए आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GK Trick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।